Bastar Talkies में हम जब भी बातचीत करते हैं तो बातचीत करते हैं Bastar की समस्या और चुनौती पे, और ख़ास करके नक्सलवाद पे बातचीत करते हैं। नक्सलवाद पे बातचीत होती है तो मेरे तमाम दर्शक कई बार सवाल करते हैं कि भैया ये TCOC क्या है, ये बता दो। तो TCOC की जानकारी तकनीकी तौर पे कौन बताएगा? तो Bastar में बहुत लंबे समय से पदस्थ एक अधिकारी हैं, अभी फ़िलहाल में Bastar IG हैं, सुंदरराज पी साहब। आज हमने इनका कीमती समय लिया है, सोचे कि TCOC को डिटेल से समझा जाए। सर स्वागत है आपका Bastar Talkies में।
जी धन्यवाद।
सर ये नक्सलियों का एक TCOC होता है, तो सर ये TCOC क्या है, इसको थोड़ा सा डिटेल में आप समझा देंगे।
सीपीएम माओवादी संगठन द्वारा आमतौर पर हर वर्ष गर्मी के समय में फरवरी से लेकर ये मई और जून महीने तक TCOC नाम कर एक अभियान संचालित करते हैं। इसका टैक्टिकल काउंटर ऑफेंसिव कैंपेन बोलते हैं, जो फोर्सेस के विरुद्ध एम्बुश, आईडी ब्लास्ट या अन्य किसी प्रकार की हिंसात्मक गतिविधि के माध्यम से फोर्सेस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से ये TCOC अभियान संचालित की जाती है। और इसमें विगत वर्षों में फोर्सेस का कुछ नुकसान भी हुआ, इस दौरान Naxali का भी नुकसान हुआ, लेकिन यदि देखा जाए तो बड़ी वारदातें इस अवधि में होते हैं। उसी को देखकर हम लोग फोर्सेस का अलर्ट भी करते हैं, उनका जितना भी सावधानी बरतना होगा उसी हिसाब से हमारा अभियान का हम लोग प्लान करते हैं।
तो सर ये नक्सलियों का कोई कैलेंडर होता है क्या, अलग अलग समय में अलग अलग अवधि में, जैसे TCOC को इस समय पे उन्होंने रखा है, और इसमें किस तरह से आखिर माओइस्ट इतने अटैकिंग मोड पे आ जाते हैं, क्या कुछ कमी हो जाती है, जवानों को क्यों नुकसान उठाना पड़ता है?
हाँ, सीपीएम माओवादी संगठन के देखते तो साल भर उनका अलग अलग कैलेंडर रहते हैं, जैसा TCOC campaign रहते हैं, इसके अलावा शहीदी सप्ताह मनाते हैं, फिर वो संगठन का PLGA सप्ताह भी मनाते हैं। और इस टाइप का उनका साल भर में कम से कम प्रमुख रूप से सात आठ जो कैलेंडर इवेंट्स होते हैं, उसी हिसाब से वो अपना गतिविधि को जो कुछ संगठन का जो संबंधित कार्य रहते कुछ हिंसात्मक गतिविधि का उन लोग अंजाम देने के लिए कोशिश करते हैं। वो TCOC अभियान में एक बेसिकली एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर के हिसाब से वो लोग करते हैं इसमें, ताकि फोर्सेस को बैकफुट में डालने के लिए उन लोग का एक कोशिश रहते हैं। लेकिन उनका तौर तरीके समझने के बाद फोर्सेस भी आवश्यक सावधानी बरतते हुए TCOC की अवधि में भी लगातार नक्सल विरोधी अभियान संचालित करते। विगत वर्ष में इसमें हमको काफ़ी अच्छा सफलता भी मिला है और इस वर्ष में भी 2022 में अभी तक TCOC अवधि में भी हम लोग लगभग बारह मुठभेड़ में आठ माओवादियों को डेड बॉडी भी रिकवर किए गए थे। इस प्रकार जो फोर्सेस भी अपना जो पुराना घटना के जो सबक लेते हुए आने वाला समय में उसका अपना रणनीति को चेंज करके नक्सल के विरुद्ध प्रभावी रूप से कार्रवाई करने के लिए कोशिश करते हैं।
सर आप बता रहे थे कि पहले जो TCOC है सिर्फ पंद्रह दिनों का हुआ करता था, फिर एक महीने, तो ये कब से इन्होंने रणनीति बदल के इसका ड्यूरेशन बदल दिया है?
देखा जाए तो सीपीएम माओवादी संगठन के पास अभी वर्तमान में कोई सिद्धांत तो नहीं बचा है, उनके सिर्फ एक हिंसा के बल पर अपना संगठन को चला रहे, तो लोगों में एक भय का वातावरण निर्मित करके अपना राज चलाने की उनकी कोशिश है। इसलिए पहले सिर्फ पंद्रह दिन का TCOC अवधि चलते थे, लेकिन अभी उनका हिंसा छोड़कर उनके पास देने के लिए कुछ नहीं है। इसलिए इस अवधि को लगातार पाँच महीने छः महीने तक उसका कैंपेन को चलाने के लिए उनका एक साइकोलॉजिकल एक प्रयास रहते हैं इसमें। लेकिन जनता उनकी सही चेहरा है जो एक विकास विरोधी एवं जन विरोधी तथा हिंसात्मक चेहरा को देख लिया, जान लिया, पहचान लिया, इसलिए उनका इस प्रकार के अभियान से ज़्यादा कोई असर नहीं पड़ते। फिर भी हमको बेसिक जो सावधानी लेना है उसको हम लोग लेकर आगे बढ़ते हैं।
सर, बड़ी घटना अगर बात की जाए TCOC के समय में, तो आपके जहन में ऐसी कौन-कौन सी बड़ी घटना है जो TCOC के समय हुई होंगी जिसमें बड़ा नुकसान हुआ होगा?
जैसे वर्ष 2010 में ताड़मेटला जो घटना से लेकर उसके बाद लगातार TCOC की अवधि में या गर्मी के समय देखा जाए तो जैसा टैकवाड़ा घटना हुई, जारा घाटी की घटना हुआ, उसके बाद फिर झीरम घाटी की घटना हुई, तत्पश्चात वर्ष 2000 जैसे अठारह में बुरकापाल के इंसिडेंट हुआ, उसके बाद मिनपा टेकमेटला, इस प्रकार का जैसा 2019 में भी जो उस समय के जो विधायक ऊपर जो हमला हुआ थे, इस प्रकार का देखा जाए तो गर्मी की अवधि में लगातार इस टाइप का हिंसात्मक गतिविधि में वृद्धि हुई है।
सर, झीरम घटना को भी माना जाएगा क्या TCOC के समय नक्सलियों का?
हाँ, समय के हिसाब से देखा जाए तो झीरम घटना हुआ तो मई महीने में हुआ 2013 में, वो तो TCOC की अवधि के हिसाब से उसका उसी पीरियड में घटना हुआ है।
अच्छा सर, आप बता रहे थे कि विजिबिलिटी बढ़ जाती है, तो मतलब वो क्या तकनीकी है कि TCOC में विजिबिलिटी बढ़ जाती है, मतलब देखने का उसमें कैसे होता है?
जैसे आमतौर पर जो मानसून के सीज़न में नदी नाला में पानी रहने के कारण से जो नक्सल का मूवमेंट इतना ज़्यादा नहीं होते हैं, फिर फोर्सेस भी मतलब उसी हिसाब से अपना अपना जो ऑपरेशन को प्लान करके करना पड़ता है। लेकिन गर्मी के समय में जैसे नदी नाला में पानी सूखने के कारण से और जो पेड़ पौधा में जो इतना ग्रीनरी नहीं रहने के कारण से जो नक्सली के लिए कुछ एडवांटेज रहते हैं, जैसे आईईडी ब्लास्ट करने के लिए, एम्बुश करने के लिए उनका एक अनुकूल एक माहौल बन जाते हैं। इसी कारण से देखा जाए तो गर्मी की अवधि में और TCOC के पीरियड में जो घटना में थोड़ा वृद्धि होते हैं। लेकिन जैसा पहले भी मैं बताया था, इस अवधि को जो हम लोग एनालिसिस करते हैं कहाँ पर कब कौन से पीरियड में ज़्यादा घटना हो, उस हिसाब से हम लोग अपना एक काउंटर एक्शन प्लान तैयार करके उसमें सावधानीपूर्वक आगे अपना कार्रवाई करते हैं।
तो ये TCOC है, नक्सलियों का एक काउंटर अटैक करने का एक रणनीति है। और TCOC को आपने कहा था कि किस तरह से समझाएं, तो इसमें हमने लगा कि किसी एक Bastar के अधिकारी से बात की जाए तो सुंदरराज साहब बहुत लंबे समय से एसपी भी रह चुके हैं Bastar के अलग-अलग इलाकों में, अभी फ़िलहाल IG के पद पे हैं, लंबे समय से IG के पद पे हैं और लंबे समय से नक्सल ऑपरेशन को लीड भी कर रहे हैं। तो मुझे लगा इनसे बातचीत करेंगे तो TCOC को बहुत बारीकी से समझाएंगे। इस पर हम कोशिश करेंगे किसी सरेंडर माओइस्ट से भी बात करें, उनकी क्या सोच है उस पर भी बातचीत करेंगे। अगर आपको बातचीत अच्छी लगती है तो आप इसे पूरा देखिए।